MMB Teaching Point के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, ये हमारा एक सपोर्टिंग नया चैनल है, आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हमारा ओल्ड चैनल यूट्यूब पॉलिसी की वजह से टर्मिनेट कर दिया गया है, फिलहाल अभी रनिंग मोड में नहीं है, हम रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे रिकवर हो जाता है आप सभी को सभी वीडियोज वहाँ पर मिलते रहेंगी। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय यानी जेएनयू में कुछ पदों पर जो नोटिफिकेशन है वो निकाला गया है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। टोटल यहाँ पर 388 यानी 388 पदों पर जो नोटिफिकेशन है आज ही एनटीए की तरफ से रिलीज किया गया है। जो भी साथी एलिजिबल हैं, जो भी साथी इंटरेस्टेड हैं, वो इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें और तीन महीने के अंदर ही पूरी भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट कराई जाएगी। जिसमें पद है डिप्टी रजिस्ट्रार का, असिस्टेंट रजिस्ट्रार का, सेक्शन ऑफिसर का, असिस्टेंट का, जूनियर असिस्टेंट का, मल्टी टास्किंग स्टाफ का यानी एमटीएस का, प्राइवेट सेक्रेटरी का और स्टेनोग्राफर का। फिर यहाँ पर इसके अलावा आप देखिएगा लाइब्रेरियन का है, Cook का है, मेस हेल्पर का है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर हर कैटेगरी की जॉब इसमें दी गई है। आप अपने अपने हिसाब से इस फॉर्म को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कुछ डिटेल्स हम यहाँ पर ज़रूर बताएंगे, जैसे स्टाफ नर्स का भी है, जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर का भी है। यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले नंबर ऑफ पोस्ट, फिर कैटेगरी दी गई है U R, E W S, O B C, S C, S T, P W D और एज यहाँ पर मैक्सिमम बताई गई है। किसी किसी के लिए पचास साल है, किसी के लिए चालीस साल है उम्र, और लगभग सबके लिए यहाँ पर चालीस साल रखी गई है। बाकी अगर आप S C, S T, O B C से आते हैं तो तीन साल पाँच साल की जो छूट दी जाती है उम्र की, वो यहाँ पर छूट दी जाएगी। पूरी जानकारी आपको बताई जाएगी, आप इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा, कैसे अप्लाई करना है सब कुछ बताया जाएगा और इस एडवर्टाइजमेंट को कहाँ से डाउनलोड करना है सब कुछ आपको अंत तक बता दिया जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा गया special recruitment drive, application are invite for eligible candidate for the following non teaching post in the pay levels indicated. इसमें सारी बातें बताई कि नॉन टीचिंग कैटेगरी के लिए जो पोस्ट है वो यहाँ पर निकाली गई है। यहाँ पर आप देखेंगे सबके लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन, नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर सब कुछ बताया गया है। डिप्टी रजिस्ट्रार के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, यहाँ पर मास्टर डिग्री चाहिए, 55% अगर है तो आप असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा पब्लिक रिलेशनशिप ऑफिसर के लिए क्या चाहिए, सेक्शन ऑफिसर के लिए यहाँ पर सिर्फ बैचलर डिग्री मांगा गया है, सीनियर असिस्टेंट के लिए यहाँ पर सिर्फ बैचलर डिग्री मांगा गया है, होना चाहिए। और इसके बाद आप देखिएगा असिस्टेंट के लिए, फिर जूनियर असिस्टेंट के लिए जिसके लिए लोग ज़्यादा परेशान रहते हैं तो बैचलर डिग्री मांगा गया है। इसके लिए हिंदी में या तो तीस शब्द प्रति मिनट आपकी टाइपिंग हो या फिर इंग्लिश में पैंतीस शब्द प्रति मिनट आपकी टाइपिंग हो और कंप्यूटर की जानकारी आपको होनी चाहिए। एमटीएस के लिए सिर्फ कक्षा दस पास यहाँ पर मांगा गया है। और यहाँ पर प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए आप देखेंगे बैचलर डिग्री पास मांगा गया है। और फिर देखिए एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मांगा गया है। तो कोई कोई पोस्ट ऐसी जहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है, बहुत से पोस्ट ऐसे हैं जहाँ पर एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। बाकी आपको स्टेनोग्राफी यहाँ पर आनी चाहिए प्राइवेट सेक्रेटरी पोस्ट के लिए।
आगे बात करेंगे पर्सनल असिस्टेंट का मतलब भी वही होता है, इसके लिए भी आपकी स्टेनोग्राफी आपको आना चाहिए। स्टेनोग्राफर के लिए तो आपको स्टेनोग्राफर हो बनना ही है, मतलब स्टेनोग्राफर आपको स्टेनो आनी चाहिए। कुल मिलाकर के ये जो तीन पोस्ट हैं, स्टेनोग्राफर की, पर्सनल असिस्टेंट की और प्राइवेट सेक्रेटरी की, इन तीनों के लिए स्टेनो आपकी ज़रूरत है, यानी स्टेनो आपको आना चाहिए। यहाँ पर बताया गया डिक्टेशन जो है 10 मिनट में 80 शब्द प्रति मिनट के हिसाब से आपको लिखना होगा। और फिर यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन में 50 मिनट इंग्लिश और के और या पैंसठ मिनट हिंदी के हिसाब से आपको यहाँ पर टाइम दिया जाएगा। फिर रिसर्च ऑफिसर है, फिर इसके बाद आप असिस्टेंट लाइब्रेरियन के लिए देखेंगे तो लाइब्रेरी में डिप्लोमा होना चाहिए। फिर प्रोफेशन असिस्टेंट का है, सेमी प्रोफेशन का है। आप अपने अपने हिसाब से इस पूरे नोटिफिकेशन को डाउनलोड करिएगा, अच्छे तरीके से रीड करिएगा, जिसके लिए आप एलिजिबल हैं उसके लिए आप ज़रूर जो है फॉर्म को भरिएगा। तो यहाँ पर सारी बातें अच्छे तरीके से बताई गई हैं। और फिर आप नीचे की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर सारी जो है अपडेट आपको आगे दी जाएगी, किसके किसकी कितनी फ़ीस यहाँ पर ली जा रही है। पोस्ट आप ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी, ये तीनों टाइप में यहाँ पर पोस्ट की गई है। यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये और हज़ार रुपये फ़ीस यहाँ पर लग रही है। कुल मिलाकर की फ़ीस यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़्यादा जो है रखी गई है और ऑनलाइन तरीके से ही इसका एग्ज़ाम जो है एनटीए कंडक्ट कराएगी। फिर यहाँ पर एज रिलैक्सेशन की बात की गई है, आगे इसी में हम बढ़ते हैं तो यहाँ पर देखिए क्या क्या दिया गया है, मैं एक बार जल्दी से जो है देख लेता हूँ और आपको बता देता हूँ। फिर देखिए यहाँ पर ये बताया गया है कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं, जो गवर्नमेंट जॉब में है उनको एनओसी यहाँ पर रिप्रेजेंट करनी होगी। तो फिलहाल अभी इतनी जानकारी ही इस नोटिस में देखने को मिल रही है। अब फॉर्म कैसे अप्लाई करना है इसके लिए आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स को चेक करिएगा, जहां पर इस साइट का लिंक जो है पिन कर दिया गया है और सारी जानकारी आप देख सकते हैं। यहाँ पर 17 मार्च 2023 तक जो इसका फॉर्म होगा भरा जाएगा, तो आप फटाफट इस फॉर्म को जरूर भरिएगा। इसके अलावा यहाँ पर बात करें, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अलग-अलग सारी बातें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, मतलब आपको एजुकेशन के हिसाब से जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी, किसके लिए क्या-क्या एक्सपीरियंस चाहिए क्या नहीं चाहिए। अप्लाई ऑनलाइन पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपके सामने जो है एनटीए के जो ऑफिशियल वेबसाइट होगी वो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा, न्यू रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है ऐसे ही, और यहाँ से फिर आपको क्या करना है, आप अगर पढ़ना चाहें, इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहें तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर क्लिक करिएगा, क्लिक here to proceed पर क्लिक करिएगा और आपके सामने जो रजिस्ट्रेशन वाला पेज होगा ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपना कंप्लीट फॉर्म फटाफट फिल कर लेना है। तो इस तरीके से आप अगर एलिजिबल हैं तो फॉर्म भरिए और आप फिर अपने पेपर की तैयारी करिए, चूँकि इसका एग्ज़ाम बहुत जल्द यानी एक से डेढ़ माह के अंदर ही ऑनलाइन तरीके से कंप्लीट करवा लिया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही था। सिलेबस अगर आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं एक नए वीडियो के साथ सिलेबस भी बता दूंगा। फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank for watching this video.